नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आजकल बहुत अच्छी अच्छी हेडलाइन आ रही है हमारे अखबारों में, टीवी चैनलों पर कि मोदी सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के हाथों में इतना पैसा डाल दिया कि अब तो इकोनॉमी वापस अपने पटरी पर आने ही वाली है। और इसको इस तरीके से दिखाया जा रहा है जैसे कि बहुत बड़ा एक Economic Stimulus सरकार ने दे दिया है। स्टिमुलस क्या होता है कि जैसे कोई इंजेक्शन डाल दिया हो इकोनॉमी में, स्टेरॉइड इंजेक्शन, जिससे वो वापस आ जाएगी, बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगी। क्या सच है, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। पिछले कुछ दिनों में मोदी सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के लिए तीन बड़ी बड़ी ऐलान यानी कि अनाउंसमेंट की है। नंबर वन क्या है? नंबर वन है Leave travel allowance, यानी कि L T A पर एक बड़ा धमाका। वो क्या है? देखिए, L T A क्या होता है? सरकारी कर्मचारी जो हैं हर चार सालों में अपने परिवार के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं और उनको जो टिकट का आने जाने का खर्च है वो उनको मिलता है, अलाउंस के तौर पे मिलता है, और उस पर जो खर्चा होता है उस खर्चे पर भी सरकार टैक्स की छूट देती है थोड़ी बहुत। अब क्या कहा गया है कि कोविड के चलते तो लोग घूमने जा नहीं पा रहे, तो इस साल जो लेने वाले थे L T A, हर चार साल में लिया जा सकता है, इस साल जो लेने वाले थे उनका तो लैप्स हो जाएगा, उनका तो लॉस है। तो क्या किया जाए, उनके हाथ में आप सीधा कैश पकड़ा दो, ये सरकार ने ऐलान किया है। और इस पे एक और चीज़ है कि आपको अगर ये कैश मिलेगा तो टैक्स की भी छूट मिलेगी, तो आप सोच लीजिए कि डबल फायदा है। सिर्फ L T A नहीं, जो आप छुट्टी लेने वाले थे अगर आपने छुट्टी नहीं लिया तो उसको भी आप इनकैश कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक पेंच है। पेंच क्या है? पेंच ये है कि आपको अगर इसका फायदा उठाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसका तीन गुना खर्च करना पड़ेगा। तो आप सोच लीजिए कि अगर एक परिवार, सरकार कर्मचारी का पूरा परिवार का आने जाने का खर्चा और जो लीव इनकैशमेंट, ये सारा मिलाकर आप सोच लीजिए अगर बीस हजार रुपये भी हो तो उनको साठ हजार रुपये खर्च करना पड़ेगा इस चीज का फायदा उठाने के लिए। सिर्फ ये नहीं, ये जो पैसा दिया जाएगा ये पैसा भी उन्हीं चीजों पर खर्च किया जा सकता है जिन सामानों पर कम से कम बारह प्रतिशत का GST लगता हो।
किसको फायदा है इससे? आपका। अगर आप सरकारी कर्मचारी है, आपको तीन गुना खर्च करना है फायदा लेने के लिए, एक तिहाई का फायदा लेने के लिए। और क्या खरीद सकते हैं आप? वही खरीद सकते हैं जो बड़े कॉर्पोरेट तैयार करते हैं, बनाते हैं या सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वही आप खर्च कर सकते हैं, क्योंकि उसका इनवॉइस भी आपको जमा करना पड़ेगा आपका L T A लेने के लिए। एक चीज़ आप देखिए कि सरकार ने खुद ही, मोदी सरकार ने खुद ही छोटे कारोबारियों पर GST का छूट दे रखा है। कहा है कि आपका एक थ्रेशोल्ड के नीचे आपको GST के लिए रजिस्टर भी नहीं करना पड़ेगा। वो जो चीज़ें बनाते हैं वो आप नहीं खरीद सकते। वो जो चीज़ें बनाते, जैसे कि अगर आपको घर में एक पलंग बनाना हो, आप एक छोटे किसी लकड़ी के ट्रेडर के पास दुकान में जाकर, जो GST नहीं देता हो, आप लकड़ी ले लिया आपने आपने लोकल कारपेंटर से जिसका GST रजिस्ट्रेशन नहीं हो उसको बोला घर पे बैठ के कि आप ये पलंग मेरा बना दो, आप वो नहीं बनवा सकते क्योंकि उस पर GST आप नहीं दे सकते। यानी एक तिहाई खर्च करके सरकार क्या करना चाहती है? बड़े कारोबारी, बड़े कॉर्पोरेट को तीन गुना फायदा पहुंचाना चाहती है, क्योंकि उनके लिए तो मांग नहीं था ना वो जो चीजें तैयार करते हैं। तो इससे फायदा किसका है? सूट बूट वालों का। सरकारी कर्मचारी खर्च करेंगे और सूट बूट वाले अपना सामान बेचेंगे। यही है ये गेम। और एक और चीज, ये पैसा बजट में है क्योंकि ये पैसा तो सरकारी कर्मचारियों का जो सैलरी है उसी का पार्ट है, अलाउंस तो उसी का पार्ट है, तो ये पहले से बजट में है, ये पहले से तय है कि इतना खर्चा हो सकता है, यानी इसमें कोई नया खर्च सरकार नहीं कर रही है। अच्छा, एक और चीज नंबर टू, उसी दिन ये एक और चीज कहा गया था, वो कहा गया था कि सरकारी कर्मचारी जो हैं वो दस हजार रुपए तक एडवांस ले सकते हैं। ये पहले होता था और सेवेंथ पे कमीशन में आकर इसको बंद कर दिया गया है। दस हजार रुपए तक वो एडवांस ले सकते हैं, त्योहार के लिए एडवांस ले सकते हैं दस हजार रुपए और वो खर्च कर सकते हैं। ये भी एक प्रीपेड रूपे कार्ड में उनको खर्च करना पड़ेगा दस हजार रुपए। और इसको भी कहा जा रहा था कि देखिए कितना बड़ा बोनांजा सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को दे दिया है और उस पर सरकार चार हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। जी नहीं, चार हजार करोड़ रुपए जो है ना वो लोगों की सैलरी है। जब कोई एडवांस लेता है अपने सैलरी का तो वो तो सैलरी उनको वैसे ही मिलना था ना साल के एंड तक। सिर्फ एक चीज सरकार कर रही है, वो जो एडवांस आपने लिया उस पर आपको ब्याज नहीं देना पड़ेगा और वो दस इंस्टॉलमेंट में आप वापस दे सकते हैं। लेकिन आप सोचिए कि अगर आपके बैंक में दस हजार रुपये हैं, आप अगर वो पैसा खर्च कर दें तो क्या होगा? आपके बैंक में आपको तीन प्रतिशत का सेविंग्स अकाउंट में जो इंटरेस्ट मिलता है वो नहीं मिलेगा। एक साल में कितना बैठता है वो? तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए। यानी दस हजार रुपए खर्च करके एडवांस लेकर आपको फायदा वही तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए का ही है। यानी सरकार खर्च कितना कर रही है? तीन सौ साढ़े तीन सौ का खर्च कर रही है। और ये जो बोनांजा दस हजार का है फिर से खर्च किन चीजों पर होगा?
त्योहार के वक्त उन्हीं चीज़ों पर खर्च होगा जो कारोबारी और कॉर्पोरेट बेचते हैं। फिर से तीन सौ खर्च करो और दस हज़ार की बिक्री कॉर्पोरेट और कारोबारी का करवाओ। फिर से सरकारी कर्मचारी के को कहा जा रहा है आपके लिए हम दे रहे हैं, लेकिन असल में ये पैसा जा रहा है कॉर्पोरेट का सामान बिकवाने के लिए। अब आते हैं नंबर थ्री, आखिरी जो बड़ा ऐलान है, और इसमें तो आप देखिए कि अगर आप कोई भी न्यूज़पेपर खोल के देखें तो इसमें आएगा तीस लाख सरकारी कर्मचारी, तीस लाख क्या लगभग इकतीस लाख सरकारी कर्मचारियों को तीन हजार सात सौ सैंतीस करोड़ का Bonanza. Bonanza मतलब बहुत बड़ा एक तोहफा कि उनको बोनस दिया जा रहा है। आप वो पढ़ के सोचेंगे अच्छा मोदी सरकार शायद कोविड के चलते ये अच्छा काम किया उन्होंने, बोन, बोनस दे दिया सरकारी कर्मचारियों को जो उनको कभी नहीं मिलता है, और इस बोनस से अब वो खर्च कर पाएंगे। ये भी सरकार भी कह रही ये जो बोनस हम हाथ में लोगों को दे रहे हैं दशहरा और दुर्गा पूजा और दिवाली से पहले, ये वो खर्च करेंगे और इससे मांग बढ़ेगी इकोनॉमी में। एक चीज आपको फ्रंट पेज पर या हेडलाइन में नहीं बताया जाएगा, वो अंदर के पेजों में कहीं पन्नों में कहीं पे छिपा होगा शायद, कि ये हर साल दिया जाता है, ये कोई नई चीज नहीं है, हर साल दिया जाता है, बल्कि इस साल तो लेट हुआ है। आप देखिए पिछले साल ही रेलवे कर्मचारियों को ऐसा बोनस जो दिया गया था वो दो हज़ार करोड़ से ज्यादा था। ये सिर्फ रेलवे कर्मचारियों की बात कर रहा हूं मैं। और इस साल उन्होंने कहा था टाइम पर बोनस नहीं आया है, अगर बोनस अलाउंस नहीं किया जाएगा तो हम हड़ताल पर जाएंगे। ये हड़ताल उन्होंने रोक दिया इस अनाउंसमेंट के बाद। तो आप देखिए ये भी पैसा देना ही था, इसका टोटल अमाउंट इधर उधर हो सकता है, लेकिन ये भी पैसा देना ही था, हर साल दिया जाता है। रेलवेज का तो ये बोनस नाइनटीन सेवेंटी नाइन एट्टी से दिया जा रहा है, इसमें कुछ नया नहीं है, कोई नया खर्चा नहीं है। लेकिन जो गोदी मीडिया है वो आपको बताएगी भैया देखिए कितना बड़ा तोहफा मोदी सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को दे दिया है और इससे सब कुछ वापस आने वाला है, पूरा जो हमारा इकोनॉमी है वापस पटरी पर आ जाएगा। ये सच नहीं है। मैंने आपको हिसाब लगाकर बताया ये पहले का खर्चा है, आने वाला जो पहले से तय है वो खर्च है, और इससे फायदा इससे फायदा जो होगा वो बड़े कारोबारी, बड़ों बड़े कॉर्पोरेट का होगा। खर्चा सरकारी कर्मचारी को करना पड़ेगा, बचत के जगह खर्चा करना पड़ेगा। तो ये है असलियत। ये असलियत आपको सिर्फ हमारे जैसे NewsClick के शो पर देखने को मिलेगा, बड़े गोदी मीडिया के चैनल या अखबारों में नहीं मिलेगा। इसलिए आपका भी दायित्व है जब ये सच्चाई आप देखते हैं आप इसको फैलाएं, आप इसको शेयर कीजिए ताकि लोगों तक ये सच पहुंच पाए।